के नरेंद्र मोदी जी और उनकी सरकार ने सामदाम दंड भेद इस्तेमाल करके राहुल गांदी को संसत से निकाल दिया है इस शक्स की नादानी से देश भिक रहा है लोकतंत्र मटिया मेठ हो रहा है संविधान को कुछला जा रहा है एक ऐसी आवाज जो आप के लिए संसत में बोल रही थी कुसूर क्या था उन्होंने प्रधान मंत्री जी के भरस्टाचारी मित्रों के खलाफ आवाज उठाई उन्होंने पूछा कि 20,000 करोन रुपया कहां से आया उसका जवाब प्रधान मंत्री जी को देना पड़ेगा अगर प्रधान मंत्री जी इतना कहने से आप राहुल गांदी जी की सदसता ले लेंगे तो हम तमाम संसत तयार हैं ले लीजे हमारी सदसता लेकिन हम रुकने वाले नहीं हैं हम जुकने वाले नहीं हैं हम मुसलसल बोलते रहेंगे आज भारते जन्ता पार्टी के लोग बाड़े होकर के राहुल गांदी माफी मांगो के नारे शुरू कर देते थे किस बात की माफी अरे भाजपाईयों माफी तो आपको मांगनी चाहिए पंद्रा लाक के जूटे जुमले के लिए माफी मांगो बढ़ती हुई महंगाई के लिए माफी मांगो अच्छे दिन के जूटे वादों के लिए माफी मांगो लोग तंत्र को कुचलने के लिए माफी मांगो महंगाई के खिलाफ माफी मांगो 400 का सिलेंडर 1100 रुपए करने के लिए माफी मांगो 58 रुपए का पेट्रोल 100 रुपए का करने के लिए माफी मांगो हिंदू को मुसल्मान से लडाने के लिए माफी मांगो सिक को हिसाई से लडाने के लिए माफी मांगो माफी तो तुम मांगो मांग किया तो पुर्धान मंत्री जी मैं आपसे पूछना चाहता हूँ मैं अमेरिका में खड़े हो करके आप कह रहे थे कि भारत तो सपेरों का देश है भारत में पैदा होना तो पाप है पुर्धान मंत्री जी माफी तो आपको मांगनी चाहिए मैं कभी-कभी सोचता हूँ क्या मूँ दिखाऊंगा महत्मा गांधी को मैं क्या मूँ दिखाऊंगा राजी उजी को हम क्या मूँ दिखाएंगे इंद्रा जी को कि उनके वारिस के साथ उनके घर के चश्म चराग के साथ इस तरह की अपमान जनक बाते की जा रही है और देश खामोश बैठा है उस शक्स ने क्या गुना किया क्या कुसूर है उनका उनका कुसूर इतना है कि जब देश में नफरते सर चड़ करके बोल रही थी तो उस शक्स ने कहा कि मैं भारत जोड़ने के लिए अपने पेर के छालों की परवाह किये बगयर चार हजार किलोंटर चलूंगा ये कुसूर है रहुल गांदी का क्या जिल्म कर रहा हूँ मुझे मार दीजिए जो जखम बाढ़ते हैं उन्हें जीष्त पे है हक मैं फूल बाढ़ता हूँ मुझे मार दीजिए और रहुल जी के मेरे भाई कि लहू में भीगे तमाम मौसम गवाही देंगे कि तुम खडे थे कहा गया है सुना गया है कोई न बोले कहा गया है सुना गया है कोई न बोले जबांदराजों को मश्वरा है कोई न बोले अजीब लुकनत पसंद हाकिम से वास्ता है जो चाहता है जो सोचता है कोई न बोले हमारी दाई तरफ इस सदी का सबसे बड़ा फकीर सोया हुआ है मैं उनकी समाधी से बिलकुल करीब खड़ा हो करके संकल्प सत्याग्रा में मेरी आँखों के सामने तप्ती दोपहरी में बड़ी तादाद में मौझूद कॉंग्रेस पार्टी के सिपाहियों को सलाम करता हूँ नौरात्री चल रही है, रमजान चल रहा है मैं रोजे की हालत में हूँ, आप तमाम साथी ऐसे होंगे जिन्होंने नौरात्री के वरत रखे होंगे और इस पवित्र सब्ताह के बीच में हम खड़े हैं एक हाकिम की सनक के से उपजे हुए एक फैसले के खिलाफ दोस्तो, भारत के लोकतंत्र के लिए एक मुश्किल लमहा है ये याद करिये, जब हाकिम की सनक की वज़ा से आप लाइनों में लग करके अपने पैसे बदलवाने के लिए बैंकों के साथियों से विनती कर रहे थे चरौरी मिन्नत कर रहे थे तब सबसे बड़ी आवास बनके कौन बोल रहा था राहुल गांधी, नतीजा क्या निकला, उनकी स्पी जी सुरक्षा वापस ले ली गई याद करिये, जब गबर सिंग टैक्स लगा करके छोटे ब्यापारियों को बर्बाद करने का सपना पाला था इस सरकार ने तो सबसे मजबूत आवास बनके कौन बोल रहा था, राहुल गांधी नतीजा क्या निकला, हजारों करोन रुपे खर्च करके उनके पीछे ट्रोल आर्मी लगा दी गई उनकी इमेज खराब करने के लिए जितने तरीके अपना सकती थी, भारती जनता पार्टी उसने अपनाया याद करिए, याद करिए, कि जब राफेल के मुद्दे पर राफेल में हुई लूट के खिलाफ, एक अकेला शक्स पूरे देश में खड़ा हो करके चोकीदार से पूछ रहा था कि आपकी चोकीदारी का सवाले, बताईए सच्चाई क्या है तब उनके पीछे, पच्पन घंटे उन्हें, एडी के आफिस में बिठा करके पूछ ताच की गई, मेरे भाई, उस शक्स ने क्या गुना किया, क्या कुसूर है उनका, उनका कुसूर इतना है कि जब देश में नफरते सर चड़ करके बोल रही थी तो उस शक्स ने कहा, कि म भारत जोडने के लिए अपने पेर के छालों की परवाह किये बगएर 4000 किलो मीटर चलूंगा, ये कुसूर है राहुल गांधी का, ये कुसूर है राहुल गांधी का, कि वो एक शहीद पिता के बेटे हैं, ये कुसूर है उनका, ये कुसूर है उनका, कि उनकी दादी ने इस सदन नहीं शुरू हुआ रहता था और खड़े होकर के राहुल गांदी माफी मांगो के नारे शुरू कर देते थे खिस बात की माफी क्योंकि वो भारत जोड़ रहे हैं वो लोकतंद्र को बचाने की बात कर रहे हैं अरे भाजपाईयों माफी तो आपको मांगनी चाहिए 15 ल सेंडर 1100 रुपए करने के लिए माफी मांगो 58 रुपए का पेट्रोल 100 रुपए का करने के लिए माफी मांगो हिंदू को मुसल्मान से लडाने के लिए माफी मांगो सिक को हिसाई से लडाने के लिए माफी मांगो माफी तो तुम मांगो और अगर तुम यह कहते हो कि राह तो सपेरों का देश है भारत में पैदा होना तो पाप है पुर्धान मंत्री जी माफी तो आपको मांगनी चाहिए मैं आज प्रियंका दीदी को सुन रहा था मेरी आखों में आशू थे उनका भाशन सुन करके पिछले कुछ हपतों में दो बार मेरी पलके नम हुई पहली बा मेरी आख में आशू थे मैं शायर हूँ तो मैं भावग हूँ शायद इसलिए मेरी आखे नम हो जाती है ऐसे लम हो में आज जब प्रियंका जी बोल रही थी तो मैं उन्हें सुन करके भी मैं नम हो गया ये जल्म है के जल्म को कहता हूँ साफ जल्म क्या जल्म कर रहा हूँ मुझे मार दीजिए जो जखम बाटते हैं उन्हें जीस्त पे है हक मैं फूल बाटता हूँ मुझे मार दीजिए फिर उसके बाद हिंदुस्तान वालों फिर उसके बाद शहर में नाचेगा हू का शौर फिर उसके बाद शहर में नाचेगा हू का शोर मैं आखरी सदा हूँ मुझे मार दीजिए मेरे भाई इस देश के लोकतंत्र को बचाने की लिए जो सबसे बड़ी आवाज है इस देश के उसको मारने की उसको कुचलने की जो कोशिश है उसके खिलाफ आपको खड़ा तो हुना पड़ेगा आपको बोलना तो पड़ेगा मैं कभी कभी सोचता हूँ कि जब मैं कभी समाधी पर जाओं तो क्या मू दिखाऊंगा महत्मा गांधी को मैं क्या मू दिखाऊंगा राजियू जी को हम क्या मू दिखाएंगे इंद्रा जी को कि उनके वारिस के साथ उनके घर के चश्म चराग के साथ इस तरह की अपमान जनक बाते की जा रही है और देश खामोश बैठा है सवाल आप से है सवाल यहां बैठे वे लोगों से नहीं है सवाल आप से है जो आप कॉंग्रेस की महबबत में यहां आए हुए मैं आपको सलाम करता हूँ मैं जानता हूँ आप राहुल गांदी जी से महबबत करते हैं कॉंग्रेस पार्टी से महबबत करते हैं प्रियंका जीदी के सम्मान में आए हुए है खड़के साब के सम्मान में आए वे हैं मैं जानता हूँ वरना इस तप्ती दो पहरी में वरत रखके रोजा रखकर के कौन परिशान होने के लिए आता आपको महबबत है पार्टी से लेकिन नया पाने की चाहत में पुराना छूट जाता है तुझे अपनाऊं तो मुझसे जमाना रूट जाता है महबबत पढ़ने लिखने में बहुत आसान है लेकिन महबबत को निभाने में पसीना छूट जाता है मैं जानता हूँ कि आप पसीने के बीच भी आप तप्ती दो पहरी के बीच भी यहां बैठे हैं क्यों कि आपके मन में पीडा है आप देख रहें कि लोकतंत्र को किस तरह से कुचला जा रहा है मेरे भाई ये एक मुश्किल वक्त है मैं इस मंच पर खड़ा हो करके गांधी समाधी के इस मंच पर खड़ा हो करके पूरे देश का आवाहन करता हूँ कि अब समय राहुल गांधी के सत्यागरा का नहीं है अब राहुल गांधी जी से आगे बढ़ करके देश के एक एक व्यक्ति के उपर बात आ गई है एक ऐसी आवाज जो आप के लिए संसत में बोल रही थी कुसूर क्या था उन्होंने पूछा कि प्रश्टाचारी मित्रों के खिलाफ आवाज उठाई उन्होंने पूछा कि बीस हजार करौन रूपया कहां से आया अडानी की कमपनियों में उन्होंने पूछा कि नीरो मोधी ने, ललित मोधी ने मेहुल चौकसी ने जो इस देश को लूटा है उसका जवाब प्रधान मंत्री जी को देना पड़ेगा अगर प्रधान मंत्री जी इतना कहने से आप राहुल गांधी जी की सदस्ता ले लेंगे तो हम तमाम सांसत तयार हैं ले लीजे हमारी सदसता लेकिन हम रुकने वाले नहीं हैं हम जुकने वाले नहीं हैं हम मुसलसल बोलते रहेंगे मैं हिंदुस्तान के लोगों से कहना चाहता हूँ कि हमने सहराओं में हासिल किया आसानी से तुम समंदर में भी रहकर न मिले फानी से ये सियासत के दिये सब के हवाले न करो मुल्क बिक जाता है एक शक्स की नादानी से इस शक्स की नादानी से देश बिक रहा है लोगतंत्र मटिया मेट हो रहा है संविधान को कुछला जा रहा है और वो आखरी सदा जो साथ फरवरी को गूंजी थी पार्लियामेंट में उसको भी खामोश करने के लिए उसे संसत से निकाल दिया गया है मैं देश से कहना चाहता हूँ कि उन्होंने राहुल गांदी जी को संसत से निकाल दिया है देश सुने इस बात को के नरेंद्र मोदी जी और उनकी सरकार ने सामदाम दंड भेद इस्तेमाल करके राहुल गांदी को संसत से निकाल दिया है अब देश के उपर फैसला है उन्होंने संसत से निकाला है देश के लोगो राहुल गांदी को अपने दिल में रखो अपने दिल में बिठाओ, निकलो पूरे देश में, करो सत्यागरा, देखते हैं इस हुकूमत की तानशाही में कितनी ताकत है, अगर कॉंग्रेस का एक एक कारकरता, जो अपने घरों पर कहीं बैठा हुआ है, मैं उससे भी आवान कर रहा हूँ, कि राहुल गांधी से बढ़ करके ये मसला इस देश के लोगतंतर तका गया है, इसे बचाईए, और राहुल जी, शायद अपने घर पर होंगे, यहां हम हजारों की तादात में, उनको समर्थन देने के लिए जुटे हैं, मैं तो बस इतना कह रहा हूँ, कि मेरे भाई, आपक एक बात समझनी है, और वो ये है, कि इस मुश्किल वक्त में, हमें राहुल जी से ये कहना है, कि लहु में भीगे, तमाम मौसम गवाही देंगे, कि तुम खड़े थे, एक आखरी नजम सुना करके मैं आपसे विदा लूँगा, कि लहु में भीगे, तमाम मौसम गवाही द खड़े थे, तुम्हारी आखों के ताक्चों में जलती मशालों ने नई मनाजिल हमें दिखाई, तुम्हारे भाई, तुम्हारी बहने, तुम्हारी माएं, तुम्हारी मिट्टी का जर्रा जर्रा गवाही देगा, कि तुम खड़े थे, हमारी धरती के जिसम से जब हवस के तुम्हारे ये सोच दे थे कि सियाह जोंकों की तरह चिम्टे तो तुम खड़े थे तुम्हारी हिम्मत तुम्हारी अजमत और इस तकामत तो वो हिमाले है कि जिसकी चोटी तलक पहुँचना ना पहले बस में रहा किसी के ना आने वाले दिनों में होगा सो आने वाली तमाम नसलें गवाही देंगी कि तुम खड़े थे कि तुम खड़े थे हम तमाम लोग मैंने कहा ना बहुत सारे लोग यहां बरत रख करके आवे हैं मैं रोजे से हूँ हम तमाम लोग इस देश के लोकतंत्र को बचाने के लिए राहुल गांधी जी के साथ हलल एलान खड़े हैं खड़े रहेंगे और एक एक सांस तक उनके साथ खड़े रहेंगे ये हमारा राहुल गांधी जी से वादा है जिसे खौफ नहीं है मुर्जाने का हम उस गुल के साथ खड़े हैं कैसा भी दौर आये लेकिन हम राहुल के साथ खड़े हैं कल भी खुल कर साथ खड़े थे आज भी खुल कर साथ खड़े हैं कैसा भी दौर आये लेकिन हम राहुल के साथ खड़े हैं शुक्रिया